नमस्कार दोस्तों, डीडी रेट के एक और एक्षन वीडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आलोग तो आज जो वीडियो में लेकर आये हूँ, ये वीडियो बड़ा जबरदस्त है अचली बहुत सारे लोगों ने मुझे रेकमेंड किया इस वीडियो के बारे में ये डीडीन भारत चैनल का वीडियो है और इसका टाइटल है अतीक पर योगी का आक्षन देख मुस्लिमों ने जो बोला सुनके चौक चाएंगे चली देखते हैं भई कि ऐसा क्या हुआ वैसे बता दूँ कि अतीक आहमद जो है वो यूपी के बहुत एक बाहुबली है गैंक्स्टर हैं बड़ा आतंक था उनका और अभी एक हत्याकांड में उनका बेटा भी दिखा कि उपिस्टॉल निकाल के मार रहा था बीच सड़क पे तो बहुत सारी चीजे हुई है उस पर अक्शन हुआ है अब इस पर जो है राजनीती हो गई कि अतीक आहमद जो है वो मुसल्मान है और योगी जो है वो एक हिंदुवादी नेता है यूपी के सीएम है तो उन पर जो है वो हिंदु-मुसल्मान वाला काड खेला जाने लग अब इस पर मुसलिम्स का कह रहे हैं ये सुनना जो है वो बड़ा हरान करने वाल होगा कि उनकी राय क्या है तो चलिए आए देखते हैं मेरा नाम बिलाल एहमद तहां से आप दिली से हैं अच्छा अभी जो चल रही है चर्चा 24 की हम बात करें तो देश का अगला प्रधान मंतरी कौन होना चाहिए काम बढ़िया हो रहा है हमारे देश में क्या काम बढ़िया है रहा है उसको कैसे देखते हैं अब क्या कहीं जो क्रिमन ले उसके साथ सब कुछ हो हिंदुस्तान के अंदर हर्तीज होने जी है कि अगर हो क्रिमाल लेदा ऊर्डby और अगर शरीफ आदमी है तो उसके साथ कोई दियाती नहीं अगर वो क्रिमाल है उसके साथ जो हुआ वढ़िया हुआ हुए हुआ है उस पर यह पारवाई होनी ही चाहिए और इससे बिल्कुल बिल्कुल कुछ लोग कहते हैं कि जो बांटने का काम कर रही है हिंदू-Muslim हो रहा है क्या लगता है आपको रहे हैं बाजपा सरकार में तो कई दिखा नहीं है अगर कई उपी में कई हो रही है तो उसकी तरफ को सरकार को खुद दियान देना चाहिए हमारे दिल्ल लोग कहते हैं खाली सुन है हमने मैं अकसर पाकिस्तानियों की बाते सुनता हूं वो कहते हैं कि जूट बोल रहे हैं ये बी-जे-पी के अजaddas है इनको डरके बोलना पड़ रहा है कि जूँने तुज़र है इसलिए डर है आप ये बताएए कि इनके चहरे से आपको क्या ड जमीन है, भारत में उनके पुर्खे रहे हैं, अपने देश में अपनी जमीन पर काहे का डर, तो ये जो आप लोग जबरदस्ती का हगवा बनाते हो न, देखे, हिंदुस्तान को आप लोग उन्हें देखा नहीं है, और धीरे-धीरे अब यूटूब आने से धीरे-धीरे बह करते हैं, अब वो देख चुके हैंगे नहीं यार, जो हमें बताया जाता है, जो हमें सिखाया जाता है, यहां तो मामला उलट है, और कोई किसी के कनपटी पे बंदूख रखे, कब तक कोई चीज उगलवा लेगा भाई, भारत में मुसल्मान भाईयों की संक्या कम तो नही चाहिए, और बिना इतनी बड़ी संक्या में किसी समुधाय का होना, आप उनकी क्या कहते हैं, उनकी मदद कभी ना है, उनके योगदान की बिना, मदद छोड़ दीजे, योगदान के बिना, कोई भी कंट्री आगे नहीं बढ़ सकती, वो चाहे कोई भी हो, वो चाहे पारस लेकिन राहूल गांदी को आपने सुनाय वो उन्हों ने एक बारत जोड़ो यात्रा भी सुरू की वो कि नफरत फैल रही है देश में नफरत का महाल है हम महबत बांट रहे हैं महबत की दुकान को लेंगे क्या कहींगे लेकिन अभी जब लाल के लिए पर आंके बोले थे तो उन्होंने कहा दा मुझे कहीं नफरत नहीं मिली अगर नफरत होती हिंदुस्तान में नफरत फैली होती तो जब रहूल गांदी जी को कहीं नफरत नहीं मिली तो कहा है नफरत कहीं नफरत नहीं है पिशले 75 साल में हिंदुस्तान जिस लेबल तक आगे बढ़ा है कभी नहीं बढ़ा जो मोदी जी के राज में बढ़ा है अभी तक जितने भी हिंदु मुसलिम जगड़े हुए कांग्रेस के साशन में हुए कहां हुआ बताई कांग्रेस के साशन में जगड़े हुए बानवे हुआ हुआ गाज में लगते हैं कि टार्गेट किया मुसलिमों को बदनाम कि रहा डराया जा रहा है उसको लेकर क्या क्या कर दोगता है चुनोती दे पाएगा दोजाद 24 में मोदी जी को अब भी कुछ नहीं मिलेगा मोदी जी आएंगे महंगाई बेरोजगारी की बात करें तो वो कहते हैं राहूल गांदी कि हमें मौका देजिए महंगाई कम करेंगे रोजगार देंगे जब से वाजपा सरकारा आई ये कमर तोड़ महंगाई ये क्या कहेंगे तो हुई है लेकिन अगर कोई ये कहें कि हम आएंगे कम कर देंगे ये हमें लॉली बॉप दिया जा रही है जूट का क्योंकि कोई भी आए वो नहीं कर सकता सबसे ज्यादा वर्षनाचार कॉंग्रेस के दोर में पिछले सतर सालों में ही हुए है अब वो अपना पेट भरेंगे तो गरीबों की तरफ देखेंगे गरीबों की तरफ देखने का मोका जब मिलेगा जब उनका पेट भर जाएगा उनका पेट नहीं भरा है वो तो सत्ता छोड़के गए ते इसलिए कि ताकि जो उन्होंने भश्टा चार करा है उसकी रखम को सेट कर सके भार ले जागे इसलिए बीजेपी आई यह अगर अगर आती है तो यह फिर बश्टा चार करेगी जानना चाहूंगा मोदी जी के अंदर क्या खूबी आप करां कि मोदी जी कोई आना चाहिए लेकिन नितीज कुमार ममता बैनर जी अरविंद केजिरवाल यह सब कहते हैं कि जनता परिशान है मोदी बाटने का काम करा है केजिवाल करा करते हैं कि δो सोःनित के नाम पर ठाक रही है शिच्काराजी ले रही है यह जमानदा यह स्ट्ज के रही है от इमानदार होते हैं तो मनिश सो दिया और जेल नहीं जाते हैं उन्हें पर आरोप सिद्ध हुआ है इसलिए जेल गए हुँ तो आप डिली से हैं तो दिली की हम विकास की बात करें तो कितना विकास हो दिली केजरीवाल का दिली मॉडल की बात को तो मैं भी मानता हूं कि शीला दिक्षिट जो थी दिली की चीफ मिनिसर कॉंग्रिस की निता थी और उन्होंने बहुत अच्छा दिली को डेवलप किया मुझे याद है कि जब मैं सन 2000 के टाइम पर आया था यहां प उसके बाद भी रही जमीन आसमान का फरक आया डेवलप्मेंट आँखों से दिखी थी मैं हमेशा कहता हूं कि देखिए पार्टी कोई भी हो कॉंग्रेस हो बीजेपी हो उससे कोई मतलब नहीं कोई मुझे कहता है कि मैं बीजेपी का एजेंट हूं कोई कहता है कि जैसा है मैं किसी का एजेंट नहीं हूं मैं यह कहता हूं कि जो पार्टी काम करेगी वो तारीफ भी पाएगी और वोट भी पाएगी शीला दिक्षिट जी ने काम किया था तो दिल्ली की जनता ने उन्हें वोट दिया अभी अर्विन केजरिवाल सत्ता में है दिल्ली के लोगों को लग रहा है कि जी वो काम कर रहे हैं तो वोट पा रहे हैं सिंपल है बिलकुल और इसमें जो जनता चाहेगी जनता के वोट को तो मानना पड़ेगा न आपको अगर जनता केजरिवाल जी को जिता रही है तो उसने कुछ न कुछ तो देखा है अब अच्छे बात है कि उनने समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है जो भी है वो जनता का फैसला है वैसे मैं कहता हूँ कॉंग्रेस के टाइम पे दिल्ली में मैं शिला दिक्षि जी की बात कर रहा हूँ उनके टाइम पे बहुत काम है दिल्ली को बदलते हुए देखा मैं, सच बोलने में कोई बुरा ही नहीं वालने तो 200 यूनिट के नाम पे दिल्ली को लूटा है और गुम्रा किया और दिल्ली की पपलिक को पानी फिरी सब कुछ पिरी दे रहे हैं आज भी है पानी की परिशानी आज भी आप मेरे साथ चलो मैं भी दिखाता हूं लोग कितने गालिया बगते हैं हमारे विदायक इम्रान हुसेन साब को देखो जाके पतनी लोग कितनी बार उनके चौकट पर होके आगा है आज तक पानी की परिशानी दूर नहीं हुई है कर रहा है कि दिल्ली को आप ने चमका दिया आप फृधान मंत्री कुरसी तक जाएगे हुदागे बाराइध जोड़ो आत्रा की उन्होंने कुछ फायदा मिलेगा और बढ़ेगा उन्होंने अपना टाइम खराब किया है और कुछ नहीं मिलेगा कौन सा काम अच्छा लगा जिस वज़े से आप कह रहे हैं कि हम मोगा देना चाहिए कि काम बढ़े जी में सबसे अच्छी बात मोधी जी की सबसे अच्छी बात यह अच्छा बात صرف फैसले लेने के नहीं है फैसले उन्होंने बहुत सारे लिये and ऐसा नहीं बेनी है जो कृशी कानून लेकर आये उनको वापस लेना पड़ा देखे सरकार के मनशा क्या थी नहीं थी वो सब बहस की बात है अलग बात है सब कुछ है लेकिन किसी पीम ने आप ये समझेए कि उसने कोशिश की कि मैं एक चीज लेकर आता हूँ नए कानून लेकर आता हूँ भले हूँ कुछ भी हो लोगों को समझ में आया नहीं आया लेकिन जब किसान जिद पर अड़ गए कि बहस हमें ये नहीं चाहिए उसके लिए आंदोलन हुआ लोगतांत्रिक तरीके सांदोलन हुआ साल भर से ज़ादा अंदोलन चला आखिरकार भारत की सरकार को जुकना पड़ा क्योंकि ये जनता द्वारा चुनी गई सरकार है आप जनता अगर किसी बात पर अड़ी है कि ये काम होना चाहिए और वो अगर जायज है वो नहीं मान रहे चलिए और अक्सर ऐसा होता है कि सरकारे कानून बनाती है सरकारे फैसले करती है सरकारे पॉलिसी लेकर आती है हो सकता है कि जो जनता है वो उससे संतुष नहीं हो उससे कुछ और समझ में आ रहा हो उसने नहीं माना तो आप देखिए ये करेज की बात होती है यह courage की बात होती है, हिम्मत की बात होती है कि अपना फैसला वापस लेना ना उन्होंने किसी PM को देखा है इसे माफी माँगते हैं उन्होंने माफी माँगी और कहा कि ठीक है अगर लोगों को पस्द नहीं आया है इस चीज को वापस लिया जाता है कि शिकारून को तो ये है, खुद मुक्तारी के मतलब ये है कि आप अगर ला रहे हैं, तो अगर जंदा को पसद नहीं है तो वापस भी ले लिया आपने इतना भी गट सापके पास होना ची हुआ महेश महेश जी दिकनेने में तो आप बाहू बली के जो फिल्म में कटपप था एक वैसा लग रहे हैं कि मोदी जी कैसा काम कर रहें कि सी काम कर रहे रहे हैनी बहुत अच्छा इजो कमसक आने वाले जो ए इंसन को देख रहे हैं कary कर रहे है तो 24 की बात करें कौन होना चाहिए प्रदान मंतरी यह नी उन तो निन्ने बता है का आपका है आपके विचार क्या है, आपके बुचार क्या है ने हम अपना बता चाहिए ने आपको, अपना बता ही यह तो हम तो उनकी दयाँगे, इसरी वार आएंगे थे पिर, वो तो निर्माळ कर रहका था टिक है अई खुझे अगश है कि तो ने छोड़ दोगे तो उनका भी प्रती हो रहा है जो अच्छी तू अच्छी कर दो सब्सक्राइब यह इस तरह से उनके जो उमेश अत्याकान के बाद लगा तार चापे मारी हो रही है कारवाई हो रही है तो जो ने देश का मुख्या मंतरिया परधन मंतरिया उसके लिए वहाँ जाती है तो उस बुराई को हमाप पकड़ते हैं अच्छाई को छोड़ देते हैं उस एक बुराई को पकड़के जो है कि हमारे साथ ऐसा हुआ आपने का कि योगी जो फैसला ले रहे हैं गुंडा गिर्दी खतम होगी उससे सहमत है उससे सहमत इस बात से भी है कि सब्सक्राइब खली मुसलिमों पर नहों यह विकास दूपर करका और कुछ छोड़ दिया जाए हर करवाई बहुत अच्छी चीज़े गुंडा करती कि यह इस पर मैं सहमत बहुत अच्छा योगी नहीं पार्लियामेंट के अंदर योगी जी को बोला कि तुम्हारी राज में बंफट रहे हैं इलाहाबाद के अदर तो उन्हों ने जोसमें आके कुछ ऐसे आपने बैयाना एक बहुत बाइरल था मोध योगी जी का संसद में का कि हम गुंडे मापिया को मिट्टी में मिला देंगे क्या गई उसको ले तो बहुत रहे हैं नहीं चीज सही कर रहे हैं चली दोस्तों वीडियो खतम हो गया और आपने बाते सुननी और इस बात से जो आकिरवाले चचाब बात कह रहे थे मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ देखिए गुंडा गर्दी में हिंदू हो मुसल्मान हो कोई फरक नहीं पड़ता और मैं यूपी के बता रहूं विकास दूबे गया ना गुंड़ा ही नहीं चलेगी बॉस गुंडा गरदी अगर आप करेंगे चाहे आप कि किसी भी धर्म के हों, किसी भी मजब के हों, किसी भी कास्ट के हों, कोई भी हों, X, Y, Z, कितने भी बड़े क्या क्यों नहूं? कानून अगर काम अपने कर रहा है, और यह हो नहीं च़ीह और आपने लोगों की राए देख लिए मैं ये वीडियो इसलिए भी मुझे अच्छा लगा क्योंकि इससे जो पाकिस्तान के मुस्लिमों के मन में जो एक धारणा है कि हिंदुस्तान में मुस्लिमों के साथ बहुत जुल्म होता है उनको इसलाम के प्राक्टिस नहीं करने दी जाती उनके साथ बतम मार पीट ये वो सब कुछ होता है आप ये बताइए कि लोगों के बीच जाकर मुस्लिम से इसमें कई सारे थे मुस्लि थे क्या आपको लगा कि इनके साथ जुल्म हो रहा होगा इकका दुका घटनाएं हर जगा होती है एक घर में भी घटनाएं हो जाती है यहां तो 130 करोड की जनसंग क्या है बॉस क्या आपके यहां घटनाएं नहीं होती है क्या वहाँ पर शियाओं और एहमदियों पर जुल्म नहीं हो रहा है क्या महाँ पर हिंदूं और इसाइवों पर जुल्म नहीं हो रहा है क्या सिखों पर जुल्म नहीं हो रहा है क्या आप तो 22 करोड में आपके तो इतने से हैं तब आप जुल्म कर रहे हो आप सोचो कि अगर हमारे यहां हो तो जुल्म हो का लोगों से मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि भाई आप लोग अब इंटरनेट का जमाना है आप देखें आप दुनिया को जाने आप हिंदुस्तान को जाने आप भारत के मुसल्मानों पर कम से कम लाकों वीडियोज है यूटूब पर आप जा कर देखिए वो सारे मूड क्या है ठीक है ये तीन चार पांच लोग हैं लेकिन ये रैंडम लोग हैं ये भीड में से चुने गए हैं आप देख रहे थे कि शायद एक लाल के लाका इलाका था चानी चौक का इलाका था बाकि इदर उदर तो ऐसा नहीं हो सकता कि भाई कि किसी को सेटिंग कर दी कि जो आपको दिखाया जाता है जो आपको बताया जाता है वो नहीं है वो प्रपगंडा है हकीकत यूटूब पर है तो जल्द मिलता हूँ एक और नए वीडियो के साथ नमस्कार जय हुद